नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपकी अपनी channel Indianvlogger Naresh Kumari में। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि माँ अन्नपूर्णा की पूजा करते समय हमें किन किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आप हमारी वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। माँ अन्नपूर्णा की पूजा करते समय हमें कुछ ऐसी बातें हैं जिनका विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। माँ भगवती का वह स्वरूप जिससे संसार को भरण पोषण और अन्न वस्त्र मिल रहा है, वे अन्नपूर्णा स्वरूप हैं। माना जाता है कि दुनिया में समस्त प्राणियों को भोजन माँ अन्नपूर्णा की कृपा से ही मिल रहा है। भगवान शिव चूँकि समस्त सृष्टि का नियंत्रण अपने परिवार की तरह ही करते हैं, अतः उनके इस परिवार की गृहस्थी माँ अन्नपूर्णा चलाती हैं। माँ अन्नपूर्णा की उपासना से समृद्धि, संपन्नता और संतोष की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही साथ व्यक्ति को भक्ति और वैराग्य का आशीर्वाद भी मिलता है। किन दिशाओं में माँ अन्नपूर्णा की पूजा उपासना विशेष फलदायी होती है, चलिए वो भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अगर आपकी कुंडली में दरिद्र योग या दिवालिया होने का योग हो, या फिर कुंडली में गुरु चांडाल योग हो, या शनि पंचम, अष्टम या द्वादश भाव में हो, अगर राहु द्वितीय या अष्टम भाव में हो, अगर कुंडली में विष योग हो, तो माता अन्नपूर्णा की पूजा उपासना आपको विशेष फलदायी होगी। माँ अन्नपूर्णा की पूजा में किन किन बातों की सावधानी रखनी चाहिए, चलिए अब वो जान लेते हैं। माँ अन्नपूर्णा की पूजा प्रातः ब्रह्म मुहूर्त में या संध्या काल में करनी चाहिए। पूजा के समय लाल, पीले और श्वेत वस्त्र धारण करें। भगवती अन्नपूर्णा को कभी भी दूर्वा यानी कि धूप अर्पित ना करें। मंत्र जाप के लिए कभी भी तुलसी की माला का प्रयोग ना करें और अपनी माता और घर की स्त्रियों का हमेशा सम्मान करें। किस प्रकार करें माँ अन्नपूर्णा की पूजा ताकि दरिद्रता का नाश हो और संपन्नता की प्राप्ति हो, तो चलिए दोस्तों अब वो हम आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। माँ अन्नपूर्णा की पूजा रोज भी कर सकते हैं या केवल शुक्रवार को भी कर सकते हैं। माँ अन्नपूर्णा के चित्र के समक्ष घी का दीपक जलाएं। संपूर्ण भोजन जरूर चढ़ाएं। ध्यान रखें कि भोजन अर्पण के पूर्व घर में किसी ने भोजन ग्रहण ना किया हो। उसके बाद माँ अन्नपूर्णा के मंत्र का जाप करें और इसके बाद अर्पित किए गए भोजन को प्रसाद की तरह ग्रहण करें। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी ये आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन नज़र आ रहा है उसे भी प्रेस कर दें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो आप तक हमेशा पहुंचती रहे। जय माँ अन्नपूर्णा, जय शिव शंकर।